अलो फ्रेंड्स स्वागात है आपका हिंदी मीडिया यूटूडब चैनल में और आद हम इस वीडियो में डिसकर्स करते हैं जैसा कि डेली डिसकर्स करते हैं तो हम इसको daily इसका analysis करते हैं हिंदी में और आपको जैसा पता होगा यह चैनल हिंदी मीडियम student के लिए है और अगर आप कोई भी student है student के लिए है तो अगर आप हमारे YouTube चैनल पर नहीं है तो चैनल को subscribe करके bell icon प्रेस कर लें ताकि जब भी video upload हो तो आपको इसका notification मिल जाए और इतिहास की NCRT के lecture मिल जाएंगे भूगोल की NCRT के lecture मिल जाएंगे तो यह सब आपको यहां पर मिल जाएंगे एक ही जगए जिससे आप देखकर आप अपनी preparation कर सकते हैं तो इसी के साथ अगर आपको वीडियो पसंद आते हैं तो इने like जरूर करें और comment करें क्या पसंद आ गहाँ थे हमारी मुख मंत्री कार्याल्यस rate जहांपर प्र्थान मंत्री कल याने आज 25 फरवडी 2019 को राष्ट को राष्टी युद्ध इसमारक समर्पित करेंगे धियो राष्टी इसमारक की बात की जारएं तो प्रत्थान मंत्री म कर लेंद आरे कि करेंगे नई दिल्ली में इंडिया गेट के पास राश्टी युद्ध इसमारक हमारे जवानों के लिए एक उचित सद्धांजली है जिन्होंने आजादी के बाद देश की रक्षा के लिए अपना जीवन उसर्ग कर लिया है राश्टी युद्ध इसमारक उन सेनिकों का भी इसमर्ण करता है जिन्होंने सक्सांती वाहिनी मिसनों और अराजकता ब्रोधी अवियानों को सर्वोच बली दान दिया था पिदान मंत्री ने 2014 में एक अत्याधनिक विस इस्तरी इसमारक के रूप में राश्टी युद्ध इसमारक का अपना बिजन प्रस्तुत किया था इसलिए important हो जाता है कि पूछ लिए जाएंगे कब इसको चालू किया गया कब इसकी सुरुबात की गई राश्टी इसमारक के विन्यास में चार संकेंद्रिये व्रत सामिल हैं जिनके नाम हैं अमर चक्र, भीरता चक्र, त्याग चक्र और रक्षा चक्र तो इन चारों के नाम भी पूछे जा सकते हैं तो इन्हें याद रखें अमर, भीरता, त्याग और रक्षा चक्र इसके साथ राश्टी इसमारक परीसर में केंद्रिये चतु स्कोन इस्तम एक चाश्वत लौ और भातिये शेना, बायू शेना और नो सेना द्वारा लड़ी गई प्रिसिद लड़ाईयों को दरसाथी छे काश्चे भीत्ती चित्र सामिल हैं तो यह कोश्चन यहां से पूछ जा सकते हैं कि किस किस चीज से रिलेटर हैं परमबीर चक्र के 21 पुरुषकार विजेताओं की अर्ध पितिमा परम योद्धा स्टॉल पर लगाई गई है जिनमें तीन जेवित पुरुषकार विजेता सुवेदार मादन कैप्टन वाना सिंग सेवा निर्वित्द सुवेदार मेजर योगेंद सेह यादा और आएंगे तो जादा लेकिन थोड़े बहुत आपको पता होने चाहिए राष्टी युद्धिस्मारक सहीदों को उचे सद्धांजली देने के लिए एक क्रत्य राष्ट्री राष्ट्री की सामोहिक अकांच्छा की पढ़ने थी तो इस तरह की एका चीजह होती है तो जो हम पर देख लेगा तो हमारी न्यूज चलेंगे रक्षा मंत्राले की तरफ जिसमें बात कही जा रही है रक्षा मंत्री ने आग लगने की जगह का दोरा किया कहां लगी थी आग वजदेख लेते हैं रक्षा मंत्री सिधी मती निर्मला सीता रमन ने आज एरो इंडिया 2019 की आ लगने की जगह का दोरा किया जो बर्तमान में लेह का ये हलंका बायुशेना बेश में प्रगत्ती पर है घतना इस तंद पर भारतिये बायुशेना राज अग्रिशमन सेवा और राज पुलिस के अधिकारी मौजूद थे अधिकारी दोरा उन्हें इस गटना के बारे में जानकारी दी गई रक्षा मंतरी ने वाहन मालिकां द्वारा किये गए बीमा दावों को सोगम बनाने के लिए उठाए जा रहे कदमों के बारे में जानकारी लिए रक्षा मंतरी ने अधिकारियों को यसमिश्चित करने करने देश दिया कि लोगों द्वारा बीमा दावों और अन्न वरिष्ट अधिकारियों के साथ करनाटक के मुख मंत्री के साथ बैठक निधारत है यहाँ पर यह कारवाई की जा रही है इसके साथ रच्छा मंत्री ने सिनीमती निर्मणा सिदरमन को P4 पार्किंग छेत्र में तेजी से फैल रही आग को नियंत्यत करने के लिए करें बताया गया आग 30 किलोमेटर पती घंटे से अधिक की रफ्ता से चले वाली तेज हवाओं के कार्ड तेजी से फैली राज्य के अग्री शेमन विभाग के साथ OCC कमांडर ने आग बचाने के लिए 13 से अधिक फायर टेंडर साथ वाटर बोर्स और 33 अग्रिंग बरुन बाहरनों का क्यों एक साथ उपयोग किया इस तरह की चीज़ के गई इसके साथ अतिरिक्त बायू सेना के च्छै क्रेशर फायर टेंडर जिसका बिमान दर्गतनाग के मामले में इस्तिमाल किया जाता है का उपयोग आग के देजी से फैलने को नियन्तित करने के लिए किया गया था और पूरे आपको 45 मिनिट के भीतर और 3000 लीटर से अधिक फॉम के उपियों की द्वारा बजा दिया गया इन समय बद्द कारवाईयों ने सुलिश्चित किया कि छती एक छोटे से छेतर तक सीमित रहे और इसकी बज़े से बड़ी छती नहीं हो पाई तो आप देख स इनके जो मंत्री हैं उनका नाम आप जरूर बताएं काफी इंपॉर्टेंट है तो आप इनका नाम कमेंट में बताएं थोड़ा गूगल पर सच करेंगे तो थोड़ा आपको जानकारी मिलेगी अधिकार विहीन खन्णों के माहिला उध्यमियों के ससक्तिकरण एवं MSME की पहली कौनक्लेव क्लब मुंबई में हैं ठीक है सूक्ष में लगू और माध्यम उध्यम मंत्राल है MSME माहिला उध्यमियों का ससक्तिकरण 2019 अधिकार विहीन खन्णों के माहिला उध्यमियों का व के महला धिमियों को ससक्त बनाने और विभिन व्यापार आउसनों और व्यावसाय करने की उनकी प्रगती और सफलता में सक्षम बनाने से संबंदित अपनी तरह का पहला कॉनक्लेप प्यास है तो अगर महला ससक्ती करण पर कोई निमंद बगार लिखना हो तो इसमें आप यह पॉइंट कर सकते हैं यह एक प्रयास किया गया है सरकार की तरफ से इस कॉनक्लेप का ऐयोजन MSME मंत्रा लएक के राष्टिय SCST हब पहल के तहित किया जा रहा है जिसे इसका नाम भी याद रख सकते हैं किसके तहित किया रहा है इसके तहित जिसे SCST उद्मियों के लिए एक सहायक परिस्तिती की तंद्र विक्सित करने के लिए लक्षित किया गया है एक इस्थाई व्यावसाई की स्थापना करने तथा उसे चलाने में SCST महिला उद्मियों को सक्षम करने के लिए बित्व पोशन या सुभीदार जोखेम और विकास मंत्र का आकलन करने के मुद्धों पर कल दिन भर चलने वाले कारीकर्म के दौरान चर्चा की जाए इसका नायम का नाम पूछा था कमेंट में यहीं आ गया यह ठीक है कोई नहीं से कॉन क्लेप का उद्भारन करेंगे पत्पिर्दसक महिला उद्मियों और पिर्णा दाई महिला अचीवर्स को बर्स 2018 की महिला पुरुषकारों से सम्मानित किया जाए बेंक को द्वारा स्टेंड अप इंडिया पहल के तार स्टार्ट अप इंडिया है यहां बसायद महिला उद्मियों को रिंट संबित्रित संबंदी चेक या मंजूरी पत्र पित्रित किया जाएं बिचार मेंबर्स में बेंकर निवेशक और महिला उद्मियों के साथ MSME मंतरा लेके बड़े स्टाजिकारी भाग लेगे तो इसी के साथ आज के इस लेक्शन बस इतना ही मिलते हैं अगले लेक्शन धन्यवाद अगर वीडियो पसंद लाइक कमण करके शेयर करना ना बूल पर साथी चाले को सब्सक्राइब करें बड़े लाइकन प्रेस करें